Hello friends, welcome to A1 tutor. Friends आज के सेशन में हम लोग देखेंगे मुजफ्फरपुर आर्मी रैली का जो रिक्रूटमेंट है आ चुका है, ठीक है। तो इस वीडियो में हम लोग देखेंगे मुजफ्फरपुर आर्मी रैली का जो ऑनलाइन फॉर्म आया है, किस किस डिस्ट्रिक्ट का आया है, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या होगा, साथ ही आपका डेट ऑफ बर्थ कितना होगा, आपका minimum physical height, chest, waist कितना होना चाहिए, ठीक है। तो जैसा कि आप लोग स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, यहाँ पे army recruiting officer Muzaffarpur army recruitment rally for men at देख सकते हैं चक्कर मैदान मुजफ्फरपुर फ्रॉम 18 नवंबर 2019 टू 12 दिसंबर। तो 28 नवंबर से आप लोग अप्लाई कर सकते हैं 12 दिसंबर तक। यहाँ पे देख सकते हैं friend, army recruitment rally will be held for eligible candidate of district. कौन कौन सा डिस्ट्रिक्ट है सबसे पहले आप लोग ये देख लें। तो मुजफ्फरपुर, darbhanga, समस्तीपुर, मधुबनी, वेस्ट चंपारण, सीतामढ़ी, ईस्ट चंपारण, देख सकते हैं सेहोहार, ठीक है। <clears throat> कब से कब तक है? तो 28 नवंबर से 12 दिसंबर तक एट चक्कर मैदान Muzaffarpur Bihar. Online registration is mandatory. Online registration जो होगा वह अनिवार्य होगा दोस्तों, जो कि आपका स्टार्ट हो जाएगा 29 सितंबर से 12 सितंबर तक हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए आपका एडमिट कार्ड के बारे में बताया गया कि admit card for the rally will be send through register email from admit card जो है आपका, जो आप रजिस्टर करिएगा ईमेल आईडी उसी पे भेजा जाएगा 13 नवंबर 2019 से 27 नवंबर 2019 तक, ठीक है। अब candidate should reach the venue on given date and time as mention in the admit card. तो सबसे पहले देख लीजिए कौन कौन सा कैटेगरी है, एज क्या है, कितने से कितने के बीच में जन्म होना चाहिए, फिर मतलब फिजिकल मतलब कि हाइट, वेट, चेस्ट कितना होगा, ये सब देख लीजिए। फिर एजुकेशनल भी हम लोग देख लेंगे। सबसे पहले कैटेगरी देख लेते हैं। तो देख सकते हैं फ्रेंड, कैटेगरी है soldier general duty all arms, soldier technical, soldier tech nursing assistant, फिर soldier clerk store keeper technical का है, फिर सोल्डर ट्रेडमैन का है दोस्तों। फिर यहाँ देख सकते हैं सोल्डर ट्रेडमैन आठवीं पास के लिए भी है। तो यहाँ से देखते हैं। अब देखिए सोल्डर जनरल ड्यूटी का जो एज होगा साढ़े सत्रह से इक्कीस वर्ष होना चाहिए, जो कि एक अक्टूबर उन्नीस सौ अंठानवे से एक अप्रैल 2002 तक आपका इसमें जन्म होना चाहिए। फिर यहाँ पे मिनिमम फिजिकल दिया गया है, जैसे कि हाइट इतना होगा, वेट, चेस्ट और एजुकेशनल क्वालिफिकेशन कम से कम मैट्रिक पास होना चाहिए विद 45 मार्क्स इन एग्रीगेट होना चाहिए और 33% इन ईच सब्जेक्ट में आना चाहिए, ठीक है फ्रेंड। देख सकते हैं इसी प्रकार से आप लोग सोल्डर टेक्निकल का भी देख सकते हैं, मिनिमम साढ़े सत्रह से तेईस साल मांगा गया है, जो कि एक अक्टूबर उन्नीस सौ छियानवे से एक अप्रैल 2002 तक में जन्म होना चाहिए। हाइट एक सौ उनहत्तर सेंटीमीटर होना चाहिए, वजन जो है 50 होना चाहिए, 50 केजी, और साथ ही चेस्ट जो होगा एक्सपेंशन के साथ 75 प्लस 5 सेंटीमीटर का होना चाहिए। टेक्निकल सोल्डर टेक्निकल में जो फ्रेंड एजुकेशनल क्वालिफिकेशन मांगता है वह टेन प्लस टू का मांगता है, जिसमें से intermediate pass in science with physics, physics chemistry, math and English with minimum fifty percent marks aggregate होना चाहिए और फोर्टी परसेंट मार्क्स सभी सब्जेक्ट में आना चाहिए।
इस प्रकार से आप लोग सभी का चेक कर सकते हैं। एज, फिर कितने से कितने के बीच में जन्म होना चाहिए, मिनिमम हाइट क्या होगा, वेट क्या होगा, चेस्ट क्या होगा, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या होगा। ठीक है फ्रेंड, तो ये सब चेक कर सकते हैं। इसमें जो क्वालिफिकेशन है क्लास एट, टेन एंड ट्वेल्व तक का है। ठीक है फ्रेंड, ध्यान रखिएगा। आगे देखते हैं। अब देखिए फ्रेंड, यहाँ स्पेशल इंस्ट्रक्शन दिया गया कि मिनिमम हाइट एक सौ बासठ सेंटीमीटर, मिनिमम वेट अड़तालीस के जी एंड मिनिमम चेस्ट सतहत्तर plus five centimetre expansion for Adivasi candidate physical standard होगा। ठीक है, अब यहाँ पे फ्रेंड जो फिजिकल स्टैंडर्ड का रिलैक्सेशन है वो कैटेगरी वाइज डिवाइडेड है, जैसे कि son of serviceman, ex serviceman, war widow, adopted son, son in law of a war widow, ये सब के लिए हाइट, चेस्ट और वेट जो है कुछ एक से दो के जी सेंटीमीटर कम किया गया है, रिलैक्सेशन दिया गया है। ठीक है, अब आगे देखते हैं। अब यहाँ देखिए physical fitness test at rally site में जो होगा 1.6 किलोमीटर का रन होगा, फिर ग्रुप वन ग्रुप टू होगा, अप टू पाँच मिनट में, पाँच मिनट तीस सेकेंड में देख सकते हैं। यहाँ पे डायरेक्टली बीम पुल अप दिया गया है। फिर यहाँ देख सकते हैं नीड टू क्वालिफाई करना होगा, रिमार्क दिया गया है किस किस के लिए है, तो soldier technical, soldier technical, aviation, ammunition examiner, soldier nursing assistant, soldier clerk, store keeper, technical, ये सब के लिए है। अब फिजिकल मेजरमेंट होगा एट रैली साइट पे होगा। Physical measurement will be carried out as per the physical standard listed at para two above. ठीक है, अब मेडिकल साइट क्या होगा, मेडिकल टेस्ट तो देख सकते हैं as per laid down medical standard at the rally site. दोस्तों unfit candidate will be referred to M S C H B H for specialist review. तो उनको चौदह दिन के अंदर में यहाँ देख सकते हैं candidate referred for specialist review should present themselves to the nominated within fourteen days. ठीक है, तो फोर्टीन डेज में आपको प्रेजेंट करना पड़ेगा। ओके, उसके बाद आपका रिटन एग्जाम होगा। रिटन जो आपका एग्जाम होगा उसको कॉमन एंट्रेंस एग्जामिनेशन बोलते हैं, यानी कि C double E will be conducted for medically fit candidate. तो वैसे कैंडिडेट एग्जाम दे पाएंगे जो कि मेडिकली फिट पाए जाएंगे एट नॉमिनेटेड वेन्यू पे। ठीक है, location, date and time of written test will be initiated at rally site. ठीक है friend, and through admit cards, ध्यान रखिएगा। अब देखिए friend, admit card for the C double E यानी कि common examination entrance examination for the rally fit candidate will be issued at rally site itself किया जाएगा। अब देखिए फ्रेंड, यहाँ पे सब जैसे कि candidate are required to bring following document, तो फॉलोइंग डॉक्यूमेंट आपको लेके जाना होगा जो कि ओरिजिनल होगा। ओके, अब जिसमें से यहाँ देख सकते हैं एडमिट कार्ड जो कि लेजर प्रिंटर से प्रिंट होना चाहिए, अच्छी क्वालिटी में। फोटोग्राफ, तो फोटोग्राफ आपको 20 फोटो कॉपी लेके जाना होगा जो कि पासपोर्ट साइज का होगा। फिर एजुकेशनल क्वालिफिकेशन जैसे कि Registration card, admit card, marksheet and board certificate in original of all educational qualification जो है आपको लेकर जाना होगा, जैसे कि मैट्रिक, इंटरमीडिएट, ग्रेजुएशन सभी का। प्रोविजनल भी लेकर जाना होगा, जैसे जैसे कि दोस्तों <clears throat> provisional online educational certificate should be certified ink signed by the headmaster head of the educational institution. फिर यहाँ डोमिसाइल सर्टिफिकेट लेके जाना होगा जो कि ओरिजिनल होगा सब। कास्ट सर्टिफिकेट जो कि फ्रेंड यहाँ देख सकते हैं डायरेक्टली लिखा गया है कि caste certificate affixed with photograph of the candidate issued by the tehsildar and for Adivasi issued by district manage magistrate, ठीक है। अब देख सकते हैं यहाँ पे फिर religious certificate, school leaving certificate, character certificate, unmarried certificate, relationship certificate, तो ये सब आपको लेके जाना होगा। फिर एनसीसी सर्टिफिकेट भी होगा फ्रेंड, देख सकते हैं। फिर यहाँ स्पोर्ट्स सर्टिफिकेट होगा, फिर एफिडेविट होगा। एफिडेविट पे देख सकते हैं दस रुपये का जो नॉन जुडिशियल स्टाम्प पेपर आता है उसको आपको बनाना होगा, उसका फॉर्मेट नीचे मैं बताऊंगा। फिर देख सकते हैं single bank account, PAN card and Aadhaar के, ये सब आपको ओरिजिनल लेके जाना होगा। ओके, अब फ्रेंड यहाँ पे देख सकते हैं इसका जो लिंक है भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जैसे कि candidate will be permitted entry into the rally site only on production of admit card in duplicate generated online through the official website. तो डुप्लीकेट जो एडमिट कार्ड है वह मतलब इस W W W dot join Indian army dot nic dot in पर भी जाके मिल सकता है आपको, ठीक है। अब देख सकते हैं फिर फॉर्मेट क्या होगा, तो देखिए यहाँ यह मतलब non judicial stamp paper suggested format for affidavit, तो इसमें इस टाइप का फॉर्मेट होगा। इस पीडीएफ का जो लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, इसको डाउनलोड करके आप लोग बनवा सकते हैं। ओके, तो thanks for watching this video. If you like this video please like, share and subscribe.